और आप फटाफट एक नजार आज की कुछ और बड़ी खबरों पार एक महीने से ज्यादा समय से तनाव जिल रही कश्मीर घाटे के हालात पर शुक्रुवार को सर्वदलिय बैठख थे बैठख की अध्यक्षता पियम मोडी ने की बता दें कि इससे पहले विपक्स के दवाव की बाद सरकान राजसभा में कश्मीर पर्चा चखी थी लोग सभा में कश्मीर को लेकर प्रस्ताफ पारिक किया गया है इसमें कहा गया है कि राश्टिस रक्षा और अखंडता को लेकर कोई भी समझोता नहीं क्या जाएगा बैठख में कश्मीर हिजबुल आतन की बुरहनवानी के मारे जाने के बाद से जारी हिंसा और कर्फी को लेकर चुन्ता जटाई गई भारत के चीफ जोस्टिस टीयस ठाकुन शिकरवार को केंद्र खी मोडी सरकार को फटकार लगाई है टीयस ठाकुन ने कहा कि केंद्र सरकार खुट ठीक से काम नहीं करती और आरोप जजजो और कोट पर लगाती है किया स्थाकुन ने ये फटकार परिवहन मंत्राले से जोड़ी याचिकाओं वाले मामले पर लगाई है इन याचिकाओं में सड़क हाथसो पर केंजिल सरकार का पक्ष पूछा लिया था जिसका जवाब सरकार ने तीन जन्हेत याचिकाओं के बाद भी नहीं दिया इन याचिकाओं की सनवाई टिये स्थाकुन ही कर रहे थे शुकरवार को भी सरकार का कोई पक्ष ना आने पर टिये स्थाकुने पैस्था सुनाते हुए परिवहन मंत्राले पर 25,000 रुपाई का जुर्माना लगा दिया है बेस्पी सुप्रीम और मायवदी ने शुकरवार को उत्ते प्रदेश की कानून व्यवस्था की बदहाली पर टिपनी करते हुए कहा कि अगर मुख्यमंत्री अखिले शुयादव स्थिती को नियंत्रित नहीं कर सकते हैं तो उने इस्तिफा दे देना चाहिए उन्होंने कहा कि प्रदेश में कानून व्यवस्था नाम की कोई चीज रही नहीं गई है गौरतलब है कि बीजेपी नेता ब्रिजपाल तेवतिया पर कुछ अग्याथ हमलावारों ने एके 47 से हमला कर दिया था उनके काफिले पर अंधा धुन्द फाइरिंग की गई थी तेवतिया के साथ उनके छे अंग रक्षक भी खायल हो गए हैं उनका इलाज नौईरा के अस्पतार में चल रहा है बीदीराद गाजियाबाद इलाके में अग्याथ हमलावारों ने बीजेपी नेता ब्रिजपाल तेवतिया के काफिले पर हमला किया हमला वर AK-47 वाइफल से लेस थे और उन्होंने तेवतिया के काफिले पर अंधा धुंद करीब पच्चास डाउन फायरी की इस हमले में बीजेपी नेता तेवतिया के साथ करीब 6 उनके रक्षक भी घायल हो गए अब पुलिस थे इस मामले में कुछ लोगों को हिरासत में लिया है जिन से पूछताज के बाद मामला आपसी रंजिश का लग रहा है हिरासत में ली गई पुलिस कांस्टेबल सुनीता के मताबिक उसे पूरी प्लानिंग की जौनकारी नहीं थी लेकिन वो तेवतिया से बदला लेना चाहती थी क्योंकि उसी की वज़ा से उसके पती राकेश हसन पूरियां की मौत हुई पुलिस सूतरों के मताबिक इस मामले में राजनगर में एक प्लाट को लेकर रंजिश का मामला सामने आ रहा है शारुखान के अमेरिकी एपोर्ट पर हिरासत मिले जाने की खबर जैसे ही आई सोशल नीडिया पर फैंस ने घुसे में देखते गए तो देश के तमाम दिगज नेताओं ने भी इस पर कड़ी प्रतिक्रियाएं दी चाहे बीजेपी हो कॉंग्रेस या शिट सेना सभी ने एक सुरी में मिलकर इसकी कड़ी आलोच ना की अल्प संख्यक कल्यान मंतरी और बीजेपी के नेता मुक्तार अब्बास मतली ने इस मामने पर कहा है कि धर्म महजब के नाम पर अगर इस तरह किसी भी भारतिय को बार बार रोका जाएगा तो ये किसी भी तरह स्विकार नहीं किया जा सकता है कॉंग्रेस के नेता राजीव शुकल ने कहा कि बार बार अमारिकी एपोट पर शारुख खान को रोका जाना अमेरिका की सिलक्षा जांच में खामी को दिखाता है शिफसेना के संजेर राउत ने शौरुख मामले में कहा कि तीसरी बार अमेरिकी इमिग्रेशन में उन्हें रोका जाना बेहत शिंता की बात है सिर्फ उनका नाम खान होने की वज़ा से बार बार ऐसा अपमान होना किसी भी तरह स्विकार नहीं किया जा सकता है आलग युन्होंने दूसरे तरीके से ये भी कहा कि शारुख खान जैसी सेलिबिटिक को स्वभी मान दिखाना चाहिए और जिस देश में उनका बार बार अपमान होता रहा हो वहां उन्हें खुद ही अमेरिका ना जाने का पैसला करके अपने आत्म सम्मान को उचा दिखाना चाहिए शारुख खान न भारत को असहिश्णू देश कहा और फिर वो ऐसे देश बार बार क्यों जा रहे हैं जहां इस तरफा का अहिश्णू वेवहार उनके साथ उता रहता है उन्हें तो तैय कर लेना चाहिए कि वो अमेरिका की धर्की पर कभी पैन नहीं रखेंगे बॉलिवड सुपरस्टार शारुख खान को एक बार फिर अमेरिकी एरपोर्ट पर जाज के लिए रोके जाने की घचना पर राइटर तस्नीमा नसरीन ने प्रतिक्रिया दी है उन्होंने कहा है कि सारुख को रोका जाना कोई बड़ी बात नहीं है वे भारत में स्टार है अमेरिका में नहीं तस्नीमा ने लिखा सारुक खान को अमेरिका एपोट पर रोका गया तो क्या कुआ बहुत सारे मुसल्मानों को अमेरिके एपोट पर हर रोज रोका जाता है खान भारत में स्टार है अमेरिका में नहीं तस्नीमा यही नहीं रुकी उन्होंने लिखा सच्चा यही है कि गैर मुस्लिम अब मुस्लिमों पार भरोसा नहीं करते मुस्लिम आतंगी ने डोश लोगों को मारते रहते हैं लोगों को डर लगता है कि अगर आप मुस्लिमान हैं तो हो सकता है कि आप आतंगी हो जम्मू एवन कश्मीर में हिजबुल मजाहिदिन के आतनवादी बुर्हान वानी के मारे जाने के बाद हुए परदर्शनों में मारे गई सब्बीर एहमद मेर की मौत के मामले में सुप्रीम पोर्च ने उसके शब को कबर से निकालका कोस्मातम और फॉर्ण सिक जाज करने के आदेश दिये हैं तो इसके मताबिक शब्बीर की मौत कैलिच गंट से हुई जब की उसके पिता का दावा है कि शब्बीर को गोली मार कर उसकी खत्या की गई फीड़ित की ओस के पेश कुई कपिल सिब्बल ने कहा कि राज्य को कड़ा समले से जाना चाहिए और पोस्मातम से ही पता चलेगा कि शब्बीर की मौत गोली लगने से हुई या क्यालक से अब कोड के आदेश के मुताबिक सी नगर में जुले के प्रमुक जजज के देखरेक में होगी या करवाई थोगी और प्रमुक जजज के सुझावक पर डॉक्टरों का पैनल कोस्ट मास्टम करेगा सुप्रीम कोर्ट में तीन हफ़ते में रिपोर्ट बाखिल करने का आदेश दिया है इस न्यूज बुलिजन में फिल हाल इतना ही ताज अतरीन खबरों को जानने के लिए जुड़े वे ही मेट्टू टीवी से नमस्कार